आज मैंने दिल्ली के मुख्यमंत्री का कार्यभाद संभाला है, जिम्मेदारी संभाली है आज मेरे मन की वो ही व्यता है जो भरत जी की थी जब भगवान श्री राम 14 वर्ष के लिए अयोध्या से वनवास पे गए और भरत जी को अयोध्या का शासन संभालना पड़ा जिस तरह भरत जी ने 14 साल तक भगवान श्री राम की खणाओ रखकर अयोध्या का शासन संभाला उसी तरह से आने वाले चार महीने के लिए मैं दिल्ली सरकार चलाओगी भगवान श्री राम ने अपने पिताजी द्वारा दिये गए एक वचन को निभाने के लिए 14 साल का वनवास स्विकार किया इसलिए हम भगवान श्री राम को मर्यादा पुर्शुर्तम कहते हैं उनकी जिन्दगी हम सब के लिए मर्यादा और नेतिक्ता की एक मिसाल है बिल्कुल उसी तरह अर्विंद केजरीवाल जी ने इस देश की राजनीती में मर्यादा और नेतिकता की एक मिसाल कायम की है पिछले दो साल से भारतिय जन्ता पाटी ने अर्विंद केजरीवाल जी पर कीचर उच्छालने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी उन पर जूटे मुकदमे लगाए उनको गिरफतार किया उनको छे महीने तक जेल में रखा चब अर्विंद केजरीवाल जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी तो उन्होंने कहा कि अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी एक दुर्भावना के तहत हुई है शायद कोई भी और नेता होता तो मुख्यमंत्री के कुरसी पे बैठने से पहले दो मिनट भी नहीं सोचता लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने कहा कि मैं तब तक मुख्यमंत्री की इस कुरसी पे नहीं बैठूँगा जब तक दिल्ली के लोग उनकी इमानदारी पर भरोसा नहीं दिखाते है मुझे पूरा भरोसा है कि फरवरी में चार महीने में जो आने वाले चुनाव हैं दिल्ली के लोग अपने प्यार के साथ अपने आशिरवाद के साथ अपने भरोसे के साथ फिर से अर्विंद केजरीवाल जी को मुख्यमंत्री की कुरसी पे बठाएंगे तब तक ये कुरसी इसी कमरे में रहेगी अर्विंद केजरीवाल जी का इंतसार करेगी धन्यवाद करेगी देडितला जी करेगी और दो में जी आपने प्रविंद के साथ